किसान आंदोलन 2.0 राजनीदी का नया मोर्चा पीम मोदी से क्यों डरे किसान किसानों ने खोली अपनी पोल नमस्कार कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रियाविस्ट देश के किसानों का आंदोलन एक बार फिर सुर्ख्यों में है इस बार पहली से जाधा किसान संगठन या बोले की 100 से अधिक संगठन इस प्रदशन में शामिल है जादा से जाधा टैक्टरों को दिल्ली में लाने की कोशिश की जा रही है प्रशासन समझा रहा है तो कोई सुनने को तयार नहीं है पुलिस रोग रही है तो कोई बात ये है कि सब कुछ लोगसुबा चुनाव से ठीक पहले होना शुरू हुआ है और जिस तरह के बयान सामने आ उनसे मालूम पढ़ रहा है कि इस प्रदशन का असली मकसद किसानों का भला नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ राजनीती हैं तो आज बात होगी किस्तानों के प्रदशन की बात होगी सामने आ रहे बयानों की तो चलिए शुरू करते हैं लोगसबा चुनाओ सिर्फ पर हैं और साल 2020-21 की तरह किसानों ने दिल्ली में डेरा डाल दिया है सडकों पर कटी लेता नुकीले कील कंक्रीट के बड़े बड़े बोल्डर कंटेनर ब्रिगेडी बड़ी तादात में पुलिस का पहरा आजकल देश की राजधानी दिल्ली की सीमाओ का यही हाल है यह देखकर एक पल के लिए ऐसा लगता है कि जैसे कोई दुश्मन शहर पर चड़ाई करने वाला है और उसे रोकने की तयारी चल रही है लेकिन असलियत क्या है असलियत यह है कि यह तयारी पंजाब हर्याना और दिल्ली से सटे राजजियों में आंदूलन कारी किसानों को राश्टर राजधानी आने से रोकने की है अजीब बात यह है कि चुनाओं से पहले ही किसान आंदूलन क्यों देखा जाए तो सब कुछ लोगसमा चुनाओं से ठीक पहले शुरू हुआ है और जिस तरह के बयान सामने आ रहे हैं उनका क्रम देखा जाए तो ऐसा मालूम प करते हैं केंद्र सर्कार नियुंतम समर्खन मुली की गैरेंटी दे किसानों के खिलाब मुकदमे वापस लिए जाए लखीमपुर खीरी मामले में दोशीयों को सजा दी जाए किसानों को प्रदूशन कानून से बाहर रखा जाए सरकार किसानों का पूरा कर्ज माफ करें किसानों और हैतियार मज़्दूरों को पैंशन दी जाए विद्युत संसोरधन विधैक 2020 रद्द किया जाए शुडवात से देखा जाए तो कहा जा सकता है कि किसानो पाई आमदुलन नियूंतम समर्थन मूली यानी की MSP पर कानून बनाने की मांग को लेकर है किसान चाहते हैं कि सरकार उनकी सभी फसलों के लिए नियूंतम मूली तै करे ताकि उनको कोई नुखसान ना हो अब सरकार इस मुद्धे पर बाचीत करके समाधान निकालने को भी त शिक्ता फैलाने का बरपूर प्रयास किया जा रहा है बरपूर कोशिश की जा रही है उधारण के लिए ऐसे ट्रेक्टरों को दिल्ली सीमा पर लाने की कोशिश है जिसमें भिंडरा वाले की जंडे लगे हैं इसके अलावा वो लोग भी इस प्रदशन का हिस्सा बन चुके अब एक ऐसा प्रदशन में जिसे अन्य दाता के नाम पर प्रमोट किया जा रहा हो उसमें ऐसी बातों का क्या मतलब हो सकता है दोहजार बीस इकिस के प्रदशन में भी यही सब देखने को मिला था जिसके बाद इस पन्नो जैसे खालस्तानियों ने इस प्रदशन के दौरा तो वहीं दूसरी ओर पॉलिटिकल पार्टिया इस मौके का लाब उठाने से पीछे नहीं हट रही है आम आदमी पार्टी के प्रमुक और दिल्ली के सियम केजडिवाल दिल्ली वालों की परवा किये बिना ऐसे प्रदशन कारियों को समर्थन दे रही है वहीं कॉंग्रेस क पूरवध्यक्ष राहुल गाधी ने माहौल का फायदा उठाकर गारंटी दी है कि अगर उनकी कॉंग्रेस सरकार सत्ता में आई तो कॉंग्रेस किसानों को हर फसल के लिए MSP सुनिश्चित की जाएगी दिल्चस्व बाद यह है कि राहुल गाधी ने इस वाले के साथ ये भी कहा कि वो स्वामी नाथन रिपोर्ट में रखी गई सब बातों को किसान के हित में लागू करेंगे जिसे UPA सरकार ने 2010 में खारिच कर दिया था अगर कॉंग्रेस पार्टी को किसानों के हित के लिए इस कदम को उठाना ही था तो उन्होंने इसे तब क्यों नहीं लागू किया जब उनके पास सारी सत्ता थी आज विपक्ष में बैठकर इस मुद्दे पर उस समय वादे करना जब एक वर्ग सडकों पर उत्रा हुआ है अब यहां पर जो स्वामी नाथन रिपोर्ट का जिक्र हुआ है उसे पहले समस्ते हैं किसानों की समस्याओं को समस्ते हुए प्रॉफेसर में स्वामी नाथन की अधिक्षता में 2004 में राष्ट किसान आयोग का गठन हुआ था इस आयोग ने 2004 से 2006 के बीच पांच रिपोर्ट पेश की इसमें कई सुझाओ दिये गए थी जैसे देश में खादी और नूट्रीशन सीक्यूरिटी के लिए रणीती बनाई जाए किर्शी प्रणाली की प्रोडेक्टिविटी और स्थिर्था में सुधार किया जाए किसानों को मिलने वाले कर्ज का फ्लो बढ़ाने के लिए सुधार हो पहाड़ी और तटी शेत्रों के साथ शुक्ष भूमी पर किषानों के के लिए फार्मिंग प्रोग्राम को कृषी के लिए स्थानी निकाय सशक्त बने इसके सांथ ही इस आयोग के रिपोर्ट में न्यूंतम समर्थन मूली मस्पी शुनिश्चित करने का सुझाव भी दिया गया था और फसल की ऑसत लागत से कम से कम 50 प्रतिशत अधिक मस्पी देने का सुझाव दिया गया था स्वामी नाथन रिपोर्ट के अलावा ये भी जानने वाली बात है कि इस प्रदशन की एक मांग में से एक मांग ये भी है कि जिन लोगों पर किसान अंदोलन में केस दर्ज हुआ था उन सभी केसों को रद्द किया जाए अब ये केस क इस बात पर हुए है ये भी ध्यान देने वाली बात है पिछले किसान अंदोलन के समय जो प्रदशन हुए थे उसमें हिंसा की घटनाएं भी सामने आई थी जिसमें लाल किले तक पर हमला हुआ था इसी के बाद पुलिस ने इस मामले में केस दर्च किया था और अब ये प् उपद्रों को जायस मांते हैं सबसे खास बात यह है कि पूरा प्रदशन राजनेतिक है वह ये कि इसे लोगसबा चुनाओं से ठीक पहले आईजित किया रहा है इस प्रदशन में कई संगठर शामिल हैं जो किसानों का निर्दोत करने का दावा करते हैं और अच्छे से जा सत्र समाप्त हो गया उसके बाद इन्होंने दिल्ली चलो के तहट सीमाओं पर फ्रैक्टर इखटा करने शुरू किये इसके लावे एक सवाल ये भी बनता है कि जो किसान दिल्ली कुछ की तैयारी में लगे हैं क्या सिर्फ वही किसान है और वही सरकार द्वारा MSP पर कानू ना होने से परिशान है नहीं देश के अन्य कई राज्य भी हैं जो कृष्ट में खासा योगदान दे रही हैं लेकिन वो इस प्रदर्शन में शामिल नहीं हो रहे हैं सवाल तो उड़ता है ना केवल पंजाब के किसानों को ही सरकार से तनी समस्या क्यों है और क्यों ये लो क्यों इसे पॉलिटीकल पार्टियां जूरती ही जा रही है वहीं अब किसान अन्दोलन के पीछे राम मंदर का जबरदस्त कनेक्शन भी सामने आ गया है किसान नेता ने खुद ही इस अंदोलन की पोल खोल के रग दी है आर इस अन्दोलन के पीछे की वज़ा आपको हैरान कर देगी वजवा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की लोक प्रियाता का ग्राप नीचे गिराना और ये हम नहीं ये खुद कहना है किसान नेता जगजीत सिंग डल्लेवाल का उन्होंने एक यूट्यूब इस अगर व 작업 करा तो सरकार बदलने से पहले उसे हमारी बातों मानने मजबूर करना पढ़ेगा सरकार बदलन जाये कि तो नई सरकार कहेगी हमने तो वादा ही नहीं कि इसके बाद किसानों और से मेहनत करनी पड़ेगी जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेदर मोदी की लोगप्रियता का ग्राप बढ़ रहा है ऐसे में मुश्किल होगी मैं लोगों से कहता रहा हूं उनके ग्राफ को नीचे लाना होगा अगर उनका ग्राफ उपर रहेगा तो वह कुछ नहीं करने वाले लेकिन सरकार की लोगप्रियता ग्रेगी तो वह सारी बातों को माल लेंगे जगजीत सिंग का ये वीडियो सोशल वीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है साथी आंदोलन के उद्देश और टाइमिंग को लेकर कई सारे सवाल उठ रहे हैं मोधी सरकार के लिए चुनौती भी है । सकती की जाए तो नुकसान का डर । सकती नहीं की जाए तो महीनों तक राज़णी में प्रमुक सडकों को जाम किये जाने और उससे सियासी नुकसान कार आपके इस पूरे मामली में क्या रहा है कमेंट करके जरूर बताएं इस्पेशल स्टोरी में फिलाल के लिए इतना ही बाकि तमाम खबरों के लिए देखते रही है कैपिटल टीवी नमस्कार